हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, एक और सरकारी अस्पताल के अंदर ग्रुप बी और सी के पदों पर नई भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप लोग यहां पर रिक्रूटमेंट नोटिस या नोटिफिकेशन देख सकते हैं। कई तरह की पोस्टें हैं, उनकी सैलरी, उनकी टाइप और नंबर ऑफ वैकेंसी सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं। जैसे देखिए, 1426 पदों पर नर्सिंग ऑफिसर की पोस्टें, इसी तरह कई सारी पोस्टें हैं। ओटी असिस्टेंट हो गया, सैनिटरी इंस्पेक्टर हो गया, junior technician, medical lab technician, इसके अलावा रिसेप्शनिस्ट, स्टेनोग्राफर, स्टोर कीपर जैसी पोस्टें हैं। इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन हमारे पास है, आप लोग यहाँ पर डिटेल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको सरकारी अस्पताल के अंदर आई हुई इन भर्तियों के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। अगर अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की जॉब नहीं है और आप लोग हॉस्पिटल को ज्वाइन करना चाहते हैं, एक अच्छी सी पोस्ट पर परमानेंट जॉब पाना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें, जानकारी को स्किप नहीं करना है, नहीं तो उसके बाद आपका आवेदन करना व्यर्थ हो जाएगा। जो जानकारी आपको प्रोवाइड करवाएंगे ध्यान से सुनिएगा, ऐसा मौका आपको फिर शायद ही कभी मिलेगा। दसवीं बारहवीं पास है तो भी आप लोग आवेदन कर पाएंगे। 18 से 45 साल का कोई भी कैंडिडेट ऑल इंडिया लेवल पर इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकता है। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल रही है तो आप लोग मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला काम व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, साथ ही साथ बैकअप के लिए व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी कनेक्टेड हो जाना है। अभी देख सकते हैं Sanjay Gandhi institute of medical science की तरफ से आपका रिक्रूटमेंट है, सरकारी अस्पताल 2024। इसके बाद अधिक जानकारी के लिए गूगल सर्च कर लेंगे, Nokari Khabar डॉट कॉम आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। इसके बाद सबसे पहले हम डेट्स की बात करते हैं तो आवेदन ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। आखिरी डेट बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है, आपको जल्दी से जल्दी आवेदन करना है। आगे आपको प्रोसेस भी बताएंगे, लिंक भी दिखाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो इसको आपको कैटेगरी वाइज चेक करना होगा, ये आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। एज के बारे में बात करें तो 18 से लेकर के 45 यानी 45 साल के बीच में होनी चाहिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे मिसमैच है, सिर्फ ग्रुप सी का लिखा है, ग्रुप बी का ऐड करने पर ये बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी होंगी। इसके बाद पोस्ट नेम की बात करें तो ग्रुप सी की है। इसके बाद हम आपको कुछ पोस्टों के नाम दिखा देते हैं, जैसे यहाँ पे जूनियर इंजीनियर है, एक पोस्ट है, वो भी एससी कैटेगरी की सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की 40 पोस्टें हैं, स्टोर कीपर की 22 पोस्टें हैं, स्टेनोग्राफर की 84 यानी चौरासी पोस्टें हैं, रिसेप्शनिस्ट की 19 पोस्टें हैं, सबसे ज़्यादा नर्सिंग ऑफिसर की 1426 पोस्टें हैं। इसके बाद कुछ और पोस्टें हैं जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट पोस्टों के बारे में बताएं तो टेक्नीशियन हो गया, ओटी असिस्टेंट हो गया, सैनिटरी इंस्पेक्टर हो गया और यहाँ पे एक C S S D assistant हो गया। इन सभी का क्वालिफिकेशन भी आपको आगे दिखाएंगे। यहाँ से स्क्रॉल करेंगे, टेन ट्वेल्थ ग्रेजुएट है तो किसी भी पोस्ट वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया लेवल पर जॉब है, मेल और फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो आज की नई नौकरियों की जानकारी को अपडेट कर दिया गया है। क्लिक here के बटन पर क्लिक करके जानकारी को आप लोग देख सकते हैं। वेतन आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, 25 से लेकर के बयासी से तिरासी हज़ार रुपये इन हैंड में अलग-अलग पोस्ट वैकेंसी के लिए आपको दिया जाएगा। एग्जामिनेशन हो सकता है, इंटरव्यू भी हो सकता है, इसके बारे में क्लियरिटी नहीं है। Notification को डाउनलोड करेंगे, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे उसके बारे में कंप्लीट जानकारी है। अभी जैसे ही आप लोग यहाँ पे आएंगे, अप्लाई ऑनलाइन के सामने क्लिक करके बटन है, एक बार क्लिक करेंगे आप लोग सीधे आवेदन करने वाले पेज पे आ जाएंगे। Sanjay Gandhi institute of medical science, यहाँ पे आपको लिंक्स मिल जाते हैं रजिस्ट्रेशन करने के। आप चाहें तो यहाँ पे सीधे क्लिक here पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आवेदन भी कर सकते हैं। फिर से आप ये शिकायत नहीं कर सकते कि आपको आवेदन का लिंक नहीं मिल रहा, क्योंकि यहाँ पे सीधा-सीधा आपको सारी चीज़ें हम बता रहे हैं कैसे किस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए बहुत सारी पोस्टों के नाम आ रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे सैनिटरी इंस्पेक्टर ले लेते हैं, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे कैंडिडेट का फर्स्ट नेम, इसके बाद middle name, last name, father's name, सारी चीज़ें डाल के आपको आवेदन करना होगा। अभी के लिए हम आपको Notification डाउनलोड करके दिखाते हैं। उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं आपका Notification पीडीएफ फॉर्मेट में आपके सामने ओपन हो जाता है। ये ऊपर शॉर्ट Notification है, इसका डिटेल जो है तो यहाँ पे आपको मिलना शुरू हो जाएगा। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट डिटेल एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे आपको दिया गया है। अब इसके अंदर अगर आप देखेंगे कितनी सारी पोस्टें हैं, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी हैं, यहाँ पे आपको डिटेल में दिखाया गया है। और इसके नीचे आने पर क्वालिफिकेशन से लेकर के अप्लाई डेट और अप्लाई शुल्क यहाँ पे सारी चीज़ें बताई गई हैं। कैटेगरी वाइज जीएसटी ऐड करके आप इसको देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ से और नीचे आते हैं, यहाँ पर रिजर्वेशन के बारे में जानकारी है, एज के बारे में जानकारी है, क्वालिफिकेशन भी देख सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे पूरी की पूरी जानकारी Notification में दी गई है। इससे आपका डाउट क्लियर होगा। जैसे यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए टेन प्लस टू और साथ में अदर डिप्लोमा सर्टिफिकेट क्या चाहिए होगा। इसके साथ ही साथ यहाँ पे अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसीजर, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की लिस्ट और भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या स्टेप है, advertisement, exam city, how to apply, help desk वगैरह आपको नीचे पॉइंट्स में मिल जाएगा, इसको आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद अगर कोई डाउट होता है कमेंट करिएगा। कैसे आपका एग्जाम होगा, कहाँ पे होगा, ये कंप्लीट जानकारी यहाँ पर दी गई है। एग्जाम के अंदर जो कट ऑफ रहेगा वो जनरल ई डब्ल्यू एस ओ बी सी का 50 और एस सी एस टी का 45% रहेगा। सिलेबस भी यहाँ पे दिया गया है। फाइनल आपका मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट यहाँ पे जनरेट की जाएगी।
उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको आपके काम की लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।